Hello friends, welcome back to civil buzz 2.0 official YouTube channel. Friend देखिए, झारखंड होमगार्ड की वैकेंसी आई है। फ्रेंड देखिए, होमगार्ड वैकेंसी 2023, देखिए टोटल 708 पदों पे वैकेंसी आई है। कौन कौन अप्लाई कर सकता है इस वीडियो में बताई जाएगी। और देखिए, झारखंड गृह रक्षा वाहिनी, ये गिरीडीह जिले से ये वैकेंसी निकल के आ रही है। तो जितने भी गिरीडीह जिले के कैंडिडेट हैं वो खुश हो जाइए, आप लोग के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आई है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे Telegram group Jharkhand job notification में ज्वाइन नहीं हुए हैं तो जल्द से जल्द ज्वाइन कर ले, क्योंकि बहुत सारे जॉब इन्फॉर्मेशन के मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ। तो टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से आप सभी को इन्फॉर्म कर दिया जाता है, तो जल्द से जल्द ज्वाइन कर लें Jharkhand job notification Telegram group. देखिए पाँच सौ इकसठ मेंबर की ग्रुप हो चुकी है, जल्द से जल्द इसे 600 मेंबर की ग्रुप बनाएं। तो चलिए देखते हैं क्या है Official Notification, पूरी डिटेल। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, झारखंड गृह रक्षा वाहिनी गिरीडीह, विज्ञापन संख्या जीरो एक ऑब्लिक दो हज़ार तेईस, गिरीडीह जिला के गृह रक्षक के रूप में नामांकन के लिए विज्ञापन। तो ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी है फ्रेंड आप सभी के लिए, लेकिन इसमें एक चीज़ है जो कि आपको ध्यान देने योग्य बात है। देखिए, गृह रक्षा वाहिनी एक स्वयंसेवी संगठन है तथा गृह रक्षक उसके स्वयंसेवी सदस्य होते हैं। जितने दिन आवश्यकता अनुसार उन्हें कर्तव्य पर प्रतिनियुक्त किया जाता है, उतने कार्य दिवस के लिए सरकारी सरकार द्वारा निर्धारित दर पर भत्ता भुगते ही होगा होगा। और ये देखिए, ये कोई वैतनिक सरकारी नौकरी या आजीविका का माध्यम नहीं है, अतः उन्हीं उम्मीदवारों से आवेदन की अपेक्षा की जाती है जो राष्ट्र की सेवा निस्वार्थ करने की तत्पर हों। तो आप लोग इसका मतलब समझ गए होंगे फ्रेंड कि इसमें कोई मतलब मंथली के सैलरी के अनुसार नहीं दी जाएगी, जिससे कि आपको जितने दिन काम कराया जाएगा उसी का दिया जाएगा। तो आप लोग ये नोट कर लें, इसके बाद ही आप लोग इसको देखें। देखिए, गिरिडीह गिरिडीह जिला के गृह रक्षक के रूप में नामांकन के लिए रिक्तियों के विरुद्ध सुयोग्य उम्मीदवारों से विहित प्रपत्र में आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। ग्रामीण तथा गृह रक्षक गृह रक्षक के लिए आवेदन विहित प्रपत्र में भरकर अलग अलग जमा करेंगे। तो चलिए देखते हैं इसके बाद और क्या है डिटेल है। तो यहाँ पे देखिए, ग्रामीण गृह रक्षक के लिए जो वैकेंसी है, प्रखंड का नाम है डुमरी, बत्तीस सीट है, सरिया में संतानवे सीट है, तीसरी में पैंतालीस सीट है, बगोदर में तिरानवे सीट है, बेंगाबाद में उनचास सीट है, पीरटांड़ में पैंतालीस सीट है, बिरनी में छब्बीस सीट है, धनवार में अंठावन सीट है, गांडे में सिक्सटी टू सीट है। और यहाँ देखिए गिरिडीह जो ग्रामीण है वो छब्बीस सीट है। टोटल पाँच सौ तैंतीस सीटें हैं ग्रामीण गृह रक्षक के लिए।
और यहाँ शहरी गृह रक्षक की बात करें तो गिरिडीह शहरी में 175 की टोटल सीटों पे वैकेंसी निकली है। और इसके बाद देखिए यहाँ पे उपरोक्त दोनों कोटि ग्रामीण या शहरी गृह रक्षक के लिए नामांकन में 50 प्रतिशत जो पद है वो महिलाओं के लिए आरक्षित है। और महिलाओं के लिए जितने भी मतलब 50 परसेंट जो रिजर्व है उसमें से पाँच प्रतिशत पद अर्हता जो है प्राप्त तलाकशुदा परित्यक्ता विधवा महिलाओं के लिए आरक्षित होगा। तो ये सभी मतलब आरक्षण की बातें हैं, तो इसे आप लोग पढ़ सकते हैं, इसे मैं बताने नहीं जा रहा हूँ अब। इसके बाद देखिए इसमें अर्हता यानी कि क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है और इसमें मतलब क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। तो यहाँ पे देखिए आवासीय मतलब आपके पास होना चाहिए। अगर ग्रामीण गृह रक्षक के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो अभ्यर्थियों को गिरिडीह जिला के उस प्रखंड का स्थायी निवासी होना चाहिए जहाँ से ग्रामीण गृह रक्षक के लिए नामांकन के लिए आवेदन देता है। मतलब जहाँ से आप अप्लाई कीजिएगा उस प्रखंड का आपको स्थानीय निवासी होना चाहिए, तभी आप लोग भर सकते हैं। और साथ में ही आपको देखिए उक्त के अनुसार अंचल अधिकारी अथवा उच्च स्तर द्वारा निर्गत ऑनलाइन स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र की स्व अभिप्रमाणित छायाप्रति संलग्न करेंगे। तो आपको इसके साथ डॉक्यूमेंट भी अटैच करना होगा जब आप लोग भरिएगा फॉर्मेट को तो। और इसके बाद देखिए शहरी गृह रक्षक को भरने के लिए देखिए गिरिडीह जिला के शहरी क्षेत्र का सामान्य निवासी होना चाहिए और आपको साथ में अनु अंचलाधिकारी या फिर जो एसडीओ से है वो स्थानीय निवासी आपको देना होगा। इसके बाद देखिए शैक्षणिक योग्यता क्या क्या चाहिए। देखिए ग्रामीण गृह रक्षकों के लिए न्यूनतम सातवीं पास होना चाहिए और शहरी गृह रक्षकों के लिए न्यूनतम मैट्रिक पास होना चाहिए। और बाकी देखिए शारीरिक मापदंड आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए लंबाई की बात की गई है तो पुरुष का जो है एक सौ बासठ सेंटीमीटर होना चाहिए, जो कि सामान्य और या बी सी वन या बी सी टू कैटेगरी में आते हैं। और एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होना चाहिए अगर आप अनुसूचित जनजाति या फिर जनजाति में आते हैं, यानी एस सी एस टी के में। और महिलाओं के लिए एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर चाहिए कोई भी कैटेगरी को हो। और देखिए सीना जो है, चेस्ट जो है वो देखिए पुरुष का उनासी सेंटीमीटर चाहिए सामान्य ओबीसी कैटेगरी के लिए, और जो अनुसूचित जनजाति या जाति हैं उन्हें छिहत्तर सेंटीमीटर चाहिए। बाकी यहाँ पे देखिए और सब सब पढ़ सकते हैं। इसके बाद देखिए इसका जो चयन प्रक्रिया जो होगी वो पहले सबसे पहले शारीरिक जांच परीक्षा ली जाएगी। शारीरिक इसके अंतर्गत में एक मील की दौड़, ऊंची कूद, लंबी कूद, शॉर्ट पुट सम्मिलित होगा, जो कि यहाँ पे नीचे में दिया हुआ है किस किस अकॉर्डिंग नंबर मिलेगा। आप लोग इस स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं। इसके बाद देखिए शारीरिक दक्षता परीक्षा होने के बाद हिंदी लेखन क्षमता की परीक्षा की जाएगी। इसके बाद देखिए तकनीकी दक्षता परीक्षा ली जाएगी। ये जो है सिर्फ शहरी तकनीकी गृह रक्षक के लिए मतलब अप्लाई होगा, केवल उन्हीं लोग का लिया जाएगा, ग्रामीण गृह रक्षक के लिए अप्लाई नहीं होगा ये। और जितना भी सभी चीज़ लेने के बाद आपका एक मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। देखिए मेधा सूची तैयार की जाएगी और उसी के आलोक में आपको चयन प्रक्रिया में आपको नेक्स्ट मतलब सेलेक्ट किया जाएगा।
इसके बाद देखिए यहाँ पे मतलब खेल कूद की जो कोटा है उसमें कुछ कुछ आरक्षण दिए जा रहे हैं, जैसे कि आप कभी भी अगर स्टेट लेवल में कुछ प्रथम स्थान आया या फिर द्वितीय या फिर तृतीय स्थान आए हैं तो उसके अनुसार से आपको अगर नेशनल लेवल के में है तो इतने अंक, छः अंक, चार अंक, दो अंक और राज्य स्तरीय स्टेट लेवल में आए हैं तो तीन अंक, दो अंक, एक अंक इस करके मिलेगा। और देखिए आपके पास मैट्रिक के अलावा अगर मैट्रिक का चार अंक मिलेगा, इंटरमीडिएट का छः अंक मिलेगा, स्नातक का है तो आठ अंक एक्स्ट्रा मिलेगा, स्नातकोत्तर का है दस अंक एक्स्ट्रा मिलेगा। तो ये सब ये प्रीफरेंस की बात है फ्रेंड। देखिए आवेदन कैसे जमा करेंगे आप लोग, तो आवेदन को जमा करना है विहित प्रपत्र में आवेदन पूर्ण रूप से सही सही भरकर सभी वांछित अनुलग्नकों के साथ, मतलब सभी डॉक्यूमेंट को अटैच करने के बाद निबंधित डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से यहाँ पे जो एड्रेस लिखा हुआ है जिला समादेष्टा झारखंड गृह रक्षा वाहिनी कार्यालय चैताडी गिरीडीह पिन कोड इक्यासी तिरपन जीरो दो में भेज दीजिएगा आप लोग। तो यहाँ पे देखिए इसके बाद देखिए आवेदन जो मतलब निबंधित डाक या स्पीड पोस्ट द्वारा भेजने वाले उम्मीदवार लिफाफे के ऊपर में विज्ञापन संख्या यानी कि जीरो एक ऑब्लिक दो हज़ार तेईस लिखेगा। आवेदित पद का नाम गृह रक्षक, ग्रामीण गृह रक्षक के लिए कर रहे हैं या फिर शहरी गृह रक्षक के लिए वो, और किस प्रखंड के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो लिखना जरूरी है। तो इस सबको हाईलाइट कर जरूर करके लिख दीजिएगा फ्रेंड। और देखिए आवेदन स्वीकार जो होगा, स्वीकार करने की तिथि बीस तीन दो हज़ार तेईस से लेकर चार चार दो हज़ार तेईस यानी बीस मार्च से चार अप्रैल तक आपका अप्लाई होगा। अंतिम तिथि के पश्चात कोई भी आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। और देखिए आवेदक पावती रसीद यानी कि प्रवेश पत्र एडमिट कार्ड जिला समादेष्टा का कार्य कार्यालय झारखंड गृह रक्षा वाहिनी चैताडी गिरीडीह से दिनांक पच्चीस तीन यानी बीस से अप्लाई करने का डेट है और पच्चीस से आप लोग नौ पच्चीस मार्च से नौ अप्रैल तक में आप कभी भी ले सकते हैं यहाँ पे एडमिट कार्ड आपको। देखिए इसके साथ आपको कैसे देखिए यहाँ पे नीचे देख सकते हैं आप लोग, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं गिरीडीह जिला के ग्रामीण गृह रक्षक का जो फॉर्मेट है यहाँ पे दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पर प्रखंड भरना है, इसका अपना नाम भरना है, पिता का या पति का नाम भरना है, लिंग में पुरुष या महिला है जो है वो लिखना है, वैवाहिक स्थिति क्या है वो लिखना है, यहाँ पे अपना रिसेंट पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो चिपकाना है। बाकी आप लोग मुझे पता है कि आप, आप फॉर्म भर लीजिएगा आप लोग, लेकिन फिर भी कोई डाउट रहेगी तो आप लोग पूछ सकते हैं। इसको भरने के बाद देखिए साथ में इसके इसका पावती रसीद या एडमिट कार्ड देखिए झारखंड गृह रक्षा वाहिनी गिरीडीह ग्रामीण गृह रक्षक में नामांकन के लिए आवेदन की पावती रसीद या प्रवेश पत्र, तो इसको भी देखिए सभी भरना है। लेकिन ये ये वाला सेक्शन जो है ऑफिस यूज में भरा जाएगा, आपको क्रमांक दिया जाएगा, रोल नंबर वहाँ से और दिनांक लिख दिया जाएगा और स्व अभिप्राय इसमें फ़ोटो भी चिपका दीजिएगा ताकि अब जैसे डेट लिखा गया है पच्चीस तीन दो हज़ार तेईस से ये मिलना शुरू हो जाएगा आपका एडमिट कार्ड, और कब रहेगा आपका, किस दिन एग्ज़ाम रहेगा वो लिखा हुआ रहेगा यहाँ पे। और शहरी गृह रक्षा के लिए देखिए ये वाला फॉर्मेट है, आप लोग को ये वाला फॉर्मेट भर लेना है और नीचे में देखिए पावती रसीद का भी है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसको भरने के बाद ये क्रमांक आपको उधर से ऑफिस से दिया जाएगा और दिनांक कब एग्जाम होगा उसका यहाँ पे दिया जाएगा उधर से ही। तो आई थिंक आप लोग पूरी तरह से वीडियो समझ गए होंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को गिरिडीह जिला के जितने भी कैंडिडेट हैं सभी को इस वैकेंसी के बारे में पता चल सके। और देखिए यहाँ पे मतलब ये जो ऑफिशियल ये ऑफिशियल साइट पे आपको W Giridih dot nic dot in पर आपको ये ये जो नोटिस है मिल जाएगी। और देखिए यहाँ पे आई थिंक पूरी पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं आप लोग को दे चुका हूँ। फिर भी कोई डाउट रह गई तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर Telegram group Jharkhand job notification में ज्वाइन होकर पूछ सकते हैं। Thank you for watching the video.